हेलो दोस्तों कैसे हो दोस्तों यहाँ पे ONGC मैंगलोर पेट्रोक केमिकाल्स लिमिटेड के तरफ से एक भरती निकल के आ रहा है जो vacancy है दोस्तो apprenticeship training के लिए अगर आप interested हो apprenticeship करने में एक साल का training गैन करने में आपकी जो career में बहुत ही help करता है apprenticeship तो आप लोग इस वीडियो को continue कर सकते हो मैं पूरा जानकरी दूंगा कैसे आपको apply करना है ऐसे दोस्तो career guidance और job की update चाती हो तो वीडियो को like करने के साथ साथ channel को subscribe कर लीजिए चलिए दोस्तो ये है इसका official advertisement जिसका link मैंने description में दे रखाऊंट क्लिक करके इस advertisement को download भी कर सकते हो जिसका online दोस्तो चालू हो चुका है 2nd December से सुरू करके 1st January 2021 तक आप इसको apply कर सकते हो जिसके लिए qualification है graduate student और diploma student apply कर सकते है जिसके पास B.B.Tech है उन लोगोंने degree in engineering है उन लोगोंने apply कर सकते है जैसे कि chemical, electrical and electrical electronics, electronics and communication, instrumentation उसके बाद mechanical से बिलंग करते हो, degree कर रखे हो तो आप इसको apply कर सकते हो पोस्त दोस्तो देख सकते हो उसके साथ जो आपकी सालली मिलेगा, stipend मिलेगा आपको B.Tech student के लिए 10,000 रखा गया है उसके बाद जोस्तो जो next post आ रहा है, वो है diploma student के लिए technician apprenticeship, technician apprenticeship में क्या रखा गया है chemical के लिए 1 है, electrical, electrical and electronics के लिए 3 वरती है mechanical के लिए 4 वरती है diploma in engineering में है तो आप इसको apply कर सकते हो और इसके लिए जो stipend रखा गया है, वो 8,000 रखा गया है 8,000 आपको मिलेगा diploma student के लिए और B.B.Tech student के लिए आपको 10,000 मिलने वाला है यहाँ पर दोस्तो application fee विलकुल भी नहीं है अगर आप eligibility criteria फुल्फिल कर रहे हो और घर पे बैठे हो, अभी तक कोई भी job नहीं कर रहे हो तो आप apprenticeship एक कर लिजिए मेरे suggestion यही है selection process के बाद करें तो दोस्तो आपकी जो diploma degree में mark secure किये हो उसी mark basis में आपकी shortlisted लिया जाएगा कोई भी मतलब आपकी written test वगेरा interview नहीं होने वाला है mark basis, merit basic selection लिया जाएगा कैसे आपको apply करना है दोस्तो इसका link मैंने description में दे रखा हूँ यह है दोस्तो online application का portal यहाँ पे दोस्तो देख सकते हो यहाँ पे दोस्तो registration form में आ रहे हो तो graduate apprenticeship registration और technician apprenticeship registration दो option दिया गया है आप जिसको भी apply करना चाहते हो यहाँ पे click कर सकते हो click करने के बाद दोस्तो यहाँ पे एक निया tab खोलेगा जिसमें आप इसको apply भी कर सकते हो दो तारिक से इसका online चालू हो चुका है लगभग एक मेने आपको मिल रहा है apply करने के लिए यह था दोस्तो छोटा सा information वीडियो अच्छा लगा तो like करिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक bye bye जैहिन